जब आप जीवन में अपना सब कुछ खो देंगे तो निश्चित रूप से कोई आपकी मदद के लिए हाथ पढ़ाएगा ठीक गाउं के इस लड़के की तरह वे मुंफली बेच कर गुवा में कठिन जीवन बिता रहे थे लेकिन अवे बिटिश सेना में सेवारत हैं उनकी सफलता की कहानी सुन कर कोई भी उन पर गर्व महसूस करेगा लगभग 25 साल पहले श्री गुपाल का जैन्म करनाटा के कोपल जले के शहपुर नामक एक सुदूर गाउं में हुआ था श्री गुपाल ये लप्पा, वाकोडे और फकीरव्वा के पांच बच्चों में सबसे छोड़े हैं गरीबी के कारण परिवार रोजगार के लिए गुआ चला गया तीन बहनों और एक भाई के साथ दस साल का गुपाल भी गुआ चला गया दुरभागय से गुपाल ने अपनी पिता को खो दिया और कुछ ही दिनों बाद उन्होंने अपनी मा को भी खो दिया अपना पेट भरने के लिए गुपाल ने गुआ के बीच पर मुँफली बेची लेकिन इसी दुरान उन्होंने ब्रिटिश पेटक यूगल ब्रीट्स कैरोल और कॉलीन हैंसन का ध्यान आकरशित किया दमपती को जब उसकी दुरदशा का पता चला तो उन्होंने उसकी आर्थिक मदद की गुपाल की उम्र 19 वर्ष होने के बाद ब्रिटिश कैरोल दमपती ने उन्हें गोत लिया और उन्हें इंगलेंड ले गए जहां उन्हें क्रिकेट में प्रशिक्षित होने के लिए एक सैन्य बैरक में भरती करा गया खुनहारवा कोडे ने तुरंद खेल पर अपनी पकड बना ली और क्रिकेट ने अपनी बुद्धी मता और रणीती से सैन्य बैरक में अधिकारियों को प्रभावित किया सैन्य बैरक के अधिकारियों में से एक ने उन्हें ब्रिटिश सेना में शामिल होने में मदद की गोपाल वाकोडे की एक साधारन पारिवारिक पिष्ट भूमी थी, गरीबी के कारण उनका परिवार गोवा चला गया, जहां उन्हें एक ब्रेटिस जोडे ने गोड ले लिया, उन्हें इंग्लैन ले गए थी, अब वह ब्रेटिस सेना में सेवा कर रहे हैं, ये हमारे लिए गर्व कादी से साल में एक बार भारत आते हैं, क्यूंकि गोपाल के रिष्टदार अभी भी शहपुर गाउं में रहते हैं, हमारे गाउं का लड़का ब्रेटिस सेना में सेवा कर रहा है, हमारे लिए गर्व की बात है, उनकी साधारन पारिवारिक प्रिष्ट भूमी होने के बाद भी, व गोपाल इस बात का एक उतक्रिष्ट उधारन है कि कैसे दृड़ संकल्प और ठैर्य किसी के जीवन में बदलाव ला सकता है, ये वास्तव में सभी गरीब और वन्चित बच्चों के लिए प्रिर्णा दायक है, 2400 घंटे लगातार खबरे देखने के लिए डाउनलोड करें, ETV भारत है